हेलो फ्रेंड्स, बाईसवां कॉमनवेल्थ गेम्स बर्मिंघम 2022 खत्म हो चुका है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं करंट अफेयर्स में, तो आप लोगों के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर से जरूर देखिए। और यहाँ पर भारत ने कितने पदक जीते हैं और कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाला देश कौन है और इसमें कितने देशों ने भाग लिया, इन सब चीज़ों को भी मैं आप, आप लोगों को बताऊंगा। साथ साथ यहाँ पे जो है मैस्कट क्या है ये भी आप लोगों को बताऊंगा। और एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं इंडिया के दृष्टिकोण से देखेंगे तो, तो इन सारी चीज़ों को मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे एक एक करके बताऊंगा। तो आप लोग लास्ट तक जरूर जरूर वीडियो को देखिए। तो जो चैनल में नया है वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि यहाँ से हो सकता है आपके आने वाले एग्जामों में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स बर्मिंघम 2022। इसी को हम लोग राष्ट्रमंडल खेल भी कहते हैं। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि राष्ट्रमंडल खेल जो है 2022 ये इसी का नाम है। तो यहाँ पे कितने देश भाग लिए थे, साथ साथ में सबसे ज़्यादा पदक कौन जीता और भारत का जो है वो रैंक में कितना रैंक आया मेडल्स टैली में, ये सब सारी चीज़ों को भी आप लोगों को बताता हूँ मैं। तो चलिए आप लोग लास्ट तक जरूर से जरूर देखिए इसको। यहाँ बात करते हैं, देखिए कॉमनवेल्थ गेम्स बर्मिंघम 2022, तो ये संस्करण कितना था, एडिशन नंबर कितना था, तो ये बाईसवां एडिशन है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। कब और कब हुआ, तो ये देखना है आप लोगों को 28 जुलाई से लेकर के 8 अगस्त तक हुआ है। तो ये कब से कब तक हुआ है, तो ये 28 जुलाई से हो गया है आपका 8 अगस्त तक। कहाँ हुआ, तो ये बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये जो है बाईसवां संस्करण है, एडिशन है। और साथ ही साथ ये कहाँ हुआ है, तो ये बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ। तो ये आप लोगों को तो दोनों तो ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है ही। साथ ही साथ आप लोगों को देखना है यहाँ ओपनिंग सेरेमनी जो कहाँ हुआ था, तो वो हुआ था एजबेस्टन स्टेडियम बर्मिंघम में। तो ये ओपनिंग सेरेमनी हुआ था यहीं पर एजबेस्टन स्टेडियम में, जो कि कब हुआ था, तो ये 28 जुलाई को हुआ था। तो यहाँ पर ये चीज़ें हैं। इसके बाद है आगे आप लोगों को ध्यान रखना है कि इसका जो है मैस्कट क्या है। एक ये जो खेल्स होते हैं उसमें मैस्कट यानी कि शुभंकर होते हैं, तो यह होता है पेरी। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, पेरी जो कि एक बैल है यानी कि सांड है, इसको the bull भी कहते हैं। तो the bull है यह पेरी। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का जो है मैस्कट वो क्या है, वो पेरी है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं आगे, तो यहाँ पर देखिए आप लोग कुल भाग लेने वाले देश कितने थे, तो टोटल जो है पार्टिसिपेट किए थे हुए 72 कंट्रीज जो थे वे लोग यहाँ पर भाग लिए थे। तो यहाँ पे है 72 देश इसमें भाग लिए थे। और यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो भारत जो है कुल 61 पदकों के साथ पदक तालिका में चौथे स्थान पर रहा, जिसमें भारत ने कुल 22 गोल्ड मेडल जीते हैं। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो टोटल भारत 61 मेडल्स जीते हैं और पदक तालिका में ये चौथे स्थान पर रहा। और जिसमें से अगर गोल्ड की बात करते हैं तो ये 22 जो 22 गोल्ड यानी कि 22 गोल्ड मेडल भारत ने यहाँ पर हासिल किया, यानी कि जीता गया है भारत के द्वारा। अब यहाँ पर देखते हैं ओपनिंग सेरेमनी में भारत की ओर से पीवी सिंधु बैडमिंटन और मनप्रीत सिंह पुरुष हॉकी टीम के ध्वजवाहक बने और भारतीय तिरंगा लहराया। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि ओपनिंग सेरेमनी जो हुआ था उसमें भारत की ओर से जो है ध्वजवाहक कौन बने थे, यानी कि फ्लैग को यहाँ पे फहराया जाता है हर एक कंट्री की ओर से। तो यहाँ पर पीवी सिंधु जो कि बैडमिंटन के स्टार खिलाड़ी हैं और साथ मनप्रीत सिंह जो कि पुरुष हॉकी टीम के कप्तान भी हैं, तो इन दोनों ही भारतीय ध्वज यानी कि तिरंगा को लहराया यानी कि ध्वजवाहक बने ओपनिंग सेरेमनी में। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो ये दोनों नाम आप लोगों को ध्यान रखना है। अब आगे देखते हैं यहाँ पर मेडल स्टडी की बात करते हैं यहाँ पर, तो देखिए पदक तालिका में तो पहले स्थान पर जो रहा वो ऑस्ट्रेलिया रहा, जिसने गोल्ड मेडल 66 यानी कि छियासठ गोल्ड मेडल जीता। और साथ ही टोटल मेडल्स की बात करते हैं तो वो 177 मेडल हासिल करने के बाद ये पहले स्थान पर रहा। ये सेकेंड नंबर पर रहा इंग्लैंड, जो कि गोल्ड मेडल जीते थे छप्पन यानी कि 56 और टोटल 173 मेडल्स ये लोग हासिल किए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सेकेंड नंबर में है इंग्लैंड, जो कि गोल्ड मेडल 56 और टोटल्स जो है 173, तो ये दूसरे नंबर पर रहा। तीसरे नंबर की बात करते हैं तो ये कनाडा देश रहा, जो कि गोल्ड मेडल 26 जीते हैं और टोटल की बात करते हैं तो ये 92 मेडल्स हासिल किए। तो ये जो है पहला, दूसरा और तीसरा तो आप लोगों को ध्यान रखना है। और ये जो पहला नंबर है वो तो आप लोगों को इंपॉर्टेंट है ही, ये याद रखना ही रखना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब इंडिया की बात करते हैं जो कि हमारा अपना देश है, तो ये भी पार्टिसिपेट किए थे। तो यहाँ पर देखिए इंडिया जो है गोल्ड मेडल जो है बाईस जीते हैं। सिल्वर की बात करते हैं तो ये सोलह सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल ट्वेंटी थ्री और टोटल में बात करते हैं तो ये सिक्सटी वन मेडल्स हासिल किए और चौथे नंबर पर रहा। तो ये फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पे मेडल्स टैली में इंडिया का स्थान है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखना, चौथे नंबर पर रहा। इसमें से गोल्ड बाईस, ट्वेंटी टू, सिल्वर सिक्सटीन और ब्रॉन्ज ट्वेंटी थ्री और टोटल की बात करें तो सिक्सटी वन मेडल्स हासिल करने के बाद ये पदक तालिका में चौथे स्थान पर रहा। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आप लोगों के एग्जाम में, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अब बात करते हैं यहाँ पर भारत के दृष्टिकोण से CWG2022 बर्मिंघम यानी कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 बर्मिंघम में भारत के दृष्टिकोण से देखते हैं, क्योंकि हम लोगों के एग्जामों में पूछे ही जाते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो है मेडल वो कौन जीता था, तो सबसे पहले जो मेडल जीता था वह संकेत सरगर, और इन्होंने सिल्वर मेडल वेट लिफ्टिंग में जीता था पचपन किलोग्राम में। तो ये ध्यान रखना है आपको कि सिल्वर मेडल पहले जीता गया था भारत की ओर से और वो जीते थे संकेत सरगर वेट लिफ्टिंग में पचपन किलोग्राम भार वर्ग में। तो ये ध्यान रखना ही रखना है। अब पहला गोल्ड मेडल किसने जीता था, ये इंपॉर्टेंट है। तो पहला गोल्ड मेडल है मीराबाई चानू ने। तो मीराबाई चानू के द्वारा पहला गोल्ड मेडल जीता गया और ये वेट लिफ्टिंग में 49 किलोग्राम भार वर्ग में ये जीता था। 49 किलोग्राम वेट लिफ्टिंग यानी कि भारोत्तोलन में ये पहला गोल्ड मेडल आया था भारत को, मीराबाई चानू के द्वारा पहला गोल्ड मेडल वेट लिफ्टिंग में, ये भी ध्यान रखना है। अब यहाँ पर देखते हैं तीसरा नंबर पे है तीसरा नंबर पर है कौन? तो पहला गोल्ड मेडल पुरुष जो है Jeremy Lalrinnunga weight lifting 67 kilogram में। तो देखिए ये जो पहला गोल्ड मेडल वो तो मीराबाई चानू ने लाया ही है भारत के लिए, लेकिन पहला गोल्ड मेडल पुरुष कौन लाया है ये अगर कहा जाता है तो ये है आप लोगों का answer Jeremy Lalrinnunga weight lifting 67 KG में। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों ही गोल्ड मेडल जीते हैं, लेकिन पहला अगर बोला जाता है तो मीराबाई चानू। और मेल में बात करते हैं कि भारत के लिए पहला मेल की तरफ से कौन जीता गया गोल्ड मेडल, तो वो है जेरेमी लालरिनुंगा। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। इसके बाद है यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है सुधीर लठ कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के पैरा स्पोर्ट के पैरा पैरालिफ्टिंग में भारत को पहला गोल्ड मेडल दिलाया। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है कि यहाँ पे बहुत सारे गेम्स हुए थे और इसमें से पैरा स्पोर्ट्स में भी यहाँ पे गेम हुआ था, तो वहाँ पर भारत के लिए जो है पहला गोल्ड मेडल कौन जीता है, तो वह सुधीर लठ ने जीता है। ये आप लोगों को ध्यान रखना, वो भी पारा पैरालिफ्टिंग में। तो ये आप लोगों को यहाँ पे पैरा स्पोर्ट्स में जीता गया है। तो पहला गोल्ड मेडल कौन दिलाया था, तो ये सुधीर लठ ने दिलाया था कॉमनवेल्थ गेम 2022 में। आगे है कि भारत को सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल रेसलिंग यानी कि कुश्ती में मिला, जिसमें से छः गोल्ड मिला है। तो ये आप लोगों का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि पूछा जा सकता है कि कौन सा खेल में भारत को सबसे ज़्यादा गोल्ड मिला था, तो ये आप लोगों का आंसर हो जाएगा इसमें रेसलिंग यानी कि कुश्ती में। तो कितना मिला था, तो यह छः मेडल मिला था। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि भारत को जो सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल रेसलिंग कुश्ती में मिला, कितना मिला, तो छः गोल्ड मिला है। अगला है भारत को सबसे ज़्यादा पदक बारह पदक जो है वो कुश्ती में मिला है। तो ये देख देख सकते हैं आपकी कुश्ती में जो है सबसे ज़्यादा पदक मिला है, तो ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन यहाँ पे बना सकता है अच्छी तरीके से कि सबसे ज़्यादा भारत को पदक किस खेल में मिला है, तो कुश्ती में मिला है, और कितना मिला है, तो ये बारह मिला है। और सबसे ज़्यादा गोल्ड की बात करते हैं तो ये हम लोगों को रेसलिंग कुश्ती मिला जिसमें छः छः मेडल मिला, ये आप लोगों को मैंने बता ही दिया। अब देखते हैं यहाँ पर भारत को दूसरा सबसे ज़्यादा पदक यानी कि दस पदक वेट लिफ्टिंग भारोत्तोलन में मिला। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि भारत को जो है दूसरा सबसे ज़्यादा किसमें मिला, किस खेल में मिला है, तो ये आप लोगों का वेट लिफ्टिंग यानी कि भारोत्तोलन मिला। और कितना मिला है, तो ये दस यानी कि टेन पदक मिला है दूसरा सबसे ज़्यादा। और सबसे ज़्यादा जो मिला है वो तो आप लोगों का पदक कुश्ती में मिला ये बारह, और गोल्ड तो है ये है आप लोगों का ये छः मेडल मिला है कुश्ती में। तो ये है। अब यहाँ पर भारत को सबसे पहला मेडल वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मेडल और सबसे अंत में पुरुष हॉकी टीम से सिल्वर मेडल मिला। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि भारत को जो है ये कॉमनवेल्थ गेम में सबसे पहले जो मेडल मिला था तो वो मिला था वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मेडल के रूप में, और सबसे अंत में जो आपको मेडल मिला वह पुरुष हॉकी टीम की ओर से मिला सिल्वर मेडल ही, यानी सिल्वर से ही स्टार्ट हुआ था और सिल्वर पे ही खत्म हो गया ये भारत का सफर। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और उसके बीच में भारत ने टोटल 61 मेडल हासिल की, ये तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। तो पहला स्टार्टिंग हुआ हम लोग का सिल्वर मेडल से ही और लास्ट भी हुआ हम लोगों का सिल्वर मेडल से ही, तो ये ध्यान रखना है। अब देखते हैं क्लोजिंग सेरेमनी की बात करें तो ये अलेक्जेंडर स्टेडियम बर्मिंघम में ही हुआ, closing ceremony Birmingham Alexander stadium में। अब यहाँ पर भी हम लोगों का यहाँ पर फ्लैग को फहराया गया, तो ये देखते हैं। तो क्लोजिंग सेरेमनी में भारत की ओर से निकहत जरीन जो कि मुक्केबाजी में पार्टिसिपेट करती हैं और शरद कमल जो कि टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं, तो इन्होंने ही भारतीय ध्वजवाहक बने। तो क्लोजिंग सेरेमनी में भारतीय ध्वजवाहक कौन कौन बने, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जामों में। तो यहाँ पे ध्यान रखना है निखत जरीन जो कि मुक्केबाजी में पार्टिसिपेट करती हैं और साथ साथ शरद कमल जो कि टेबल टेनिस की खिलाड़ी है, तो ये दोनों ही भारतीय ध्वजवाहक बने, इन्होंने ही तिरंगा झंडा को यहाँ पे लहराया है। तो ये आप लोगों को दोनों नामों को ध्यान रखना है। दोस्तों हो सकता है आप लोगों को मैं यहाँ पे खिलाड़ी और वे कौन से पदक जीते हैं इनके बारे में भी आप लोगों को अगले वीडियो में जानकारी दूँ, और अगर नहीं हो पाता है तो आप लोगों को यहाँ पे कम्युनिटी टैब में मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से भी जा कर के देख सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों को वो वीडियो मिल जाए। तो ये आप लोगों को निखत जरीन जो कि मुक्केबाज हैं और शरद कमल टेबल टेनिस है, ये तो ध्यान रखना ही है। दोस्तों इनके बारे में बता दूँ कि ये जो है निखत जरीन वो गोल्ड मेडल दिला है भारत को मुक्केबाजी में, और शरद कमल जो है टेबल टेनिस के, ये इन्होंने भी गोल्ड मेडल दिलाया है भारत को। तो आप लोगों को इतनी सारी जानकारी को ध्यान रखना है। तो यहाँ पे जहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो मैंने आप लोगों को बता दिया, बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम्स 2022। तो ये कहाँ हुआ था, कब हुआ था, कितने देश पार्टिसिपेट किए थे, भारत को कितना मेडल मिला, ये सब सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दिया। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा।